कौन सी फिल्म मचाएगी बवाल और किसे देखने के लिए दर्शक जाएंगे सिनेमा घरों तक भर भर कर। जी हाँ, आपको बता दें कि तीन फिल्में इस बार होली पर रिलीज़ हो रही हैं। पवन खेसारी निरहुआ तीनों की फिल्में रिलीज़ हो रही हैं। पवन की पवन पुत्र और खेसारी की भाई मेहंदी लगा के रखना थ्री और तो और रोमियो राजा निरहुआ की रिलीज़ हो रही है। तो भाई इन तीनों फिल्मों में से कांटे की टक्कर तो सिर्फ दो फिल्मों में है, पवन पुत्र और मेहँदी लगा के रखना थ्री। लेकिन आज हम आपको बता दें कि अगर आप एक्शन के दीवाने हैं तो भाई आप पवन पुत्र देखिए, और आप अगर रोमांस और प्यार के दीवाने हैं तो भाई मेहँदी लगा के रखना थ्री देखिए, क्योंकि ये मूवी आपके लिए ही फिर बनी है। आपको बता दें कि पवन पुत्र में pawansingh के नाम वाला गाना भी है और खेसारी की फिल्म में तो भाई आम्रपाली ने खेसारी के साथ ठुमके लगाए हैं, तो वहीं पवन के फिल्म में काजल राघवानी ने उनके साथ ठुमके लगाए हैं। ये दोनों फिल्में हाई बजट की हैं। इन दोनों फिल्म के ट्रेलर के कंपेयर की बात करें तो भाई यहाँ पर अगर कोई हाई है तो कोई और नहीं, khesarilalyadav। व्यूज़ के मामले में khesarilalyadav का जो ट्रेलर है वो पवन पुत्र से कहीं ज़्यादा आगे है। अब बात कर लेते हैं गानों की। तो गानों की अगर बात करेंगे तो ये फिल्म इक्वली है, यानी कि पवन पुत्र का भी एक गाना लोगों को बहुत पसंद आ रहा है, तो वहीं khesarilalyadav की फिल्म का दो गाना लोगों को पसंद आ रहा है, जैसे होठवा से रस चुअल और वैसलीन वाला गाना। वहीं अगर वही फिल्म के कहानी की बात करेंगे तो इन दोनों फिल्मों में कुछ ज़्यादा नया नहीं। एक्शन में आज से पहले भी आपने पवन को देखा है, वहीं कॉमेडी प्लस रोमांस और प्लस एक्शन में इससे पहले भी आपने खेसारी को देखा है। लेकिन नया क्या है? नया ये है कि इन दोनों के साथ जो इस फिल्म में नई हीरोइनें आ रही हैं, जी हाँ, जो नई हीरोइनें आ रही हैं दोनों फिल्मों की, वो दोनों की पहली पहली मूवी है। एक प्रियंका रेवड़ी की तो दूसरी भाई शहर अफसा की। शहर अफसा खेसारी के साथ स्क्रीन शेयर कर रही हैं और शहर अफसा के खूबसूरती के चर्चे आजकल भोजपुरी इंडस्ट्री में बड़े ज़ोरों शोरों से हो रहे हैं। वहीं प्रियंका रेवड़ी के सादगी के चर्चे आजकल भोजपुरी इंडस्ट्री में हो रहे हैं। इसके अलावा प्रियंका रेवड़ी जो पवन की हीरोइन हैं, वो पवन के साथ कई और प्रोजेक्ट्स में नज़र आएंगी। तो शहर अफसा के लिए आजकल khesarilalyadav ने भोजपुरी में और भी प्रोड्यूसर डायरेक्टर से बात करना शुरू कर दी है कि भोजपुरी में शहर अफसा को और काम दिया जाए।
तो भाई हमने आपको बता दिए हैं इन दोनों फिल्मों के बीच के डिफरेंसेस। अब आपको तय करना है कि आपको इस होली कौन सी मूवी देखनी है, तो देखिए जो आपका मन करे। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें।